करता है, जैसे मर्ज सॉर्ट, बबल सॉर्ट, उसी तरह ये भी डिवाइड एंड कंक्योर technique को फॉलो करता है। कंक्योर मतलब सॉर्टिंग और डिवाइड मतलब आइटम को दो पार्ट में डिवाइड करने के बाद सॉर्टिंग करना, उसी को बोलते हैं divide and conquer method. In this method the partition of list is performed based on the element called pivot element. Quick sort में हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास quick divide and conquer method है उस मेथड का यूज़ करके हमारे पास जो भी एलिमेंट होगा तो फर्स्ट एलिमेंट को हम पाइवट एलिमेंट कंसीडर करेंगे और इसी पाइवट एलिमेंट के अकॉर्डिंग हम अपने एलिमेंट्स को सॉर्ट करेंगे, फिर चाहे लेफ्ट साइड से या फिर राइट साइड से। तो पाइवट एलिमेंट ऐसा एलिमेंट होता है जो हमारे पास एलिमेंट होंगे उनमें से पहले एलिमेंट को हम पाइवट कंसीडर करेंगे और राइट टू लेफ्ट हम स्मॉलर और लेफ्ट टू राइट हम ग्रेटर करेंगे। ये मैं प्रोसीजर में आपको बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है। तो the list is divided into two partition. जब हम पाइवट एलिमेंट को लेके सॉर्ट करेंगे तो पाइवट एलिमेंट जब मिडिल में जाएगा, एट द मिडिल, तो ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा सॉर्टेड एलिमेंट। तो हम पाइवट एलिमेंट के लेफ्ट साइड वाले आइटम्स को एक एरे बनाएंगे और राइट साइड वाले आइटम को एक एरे बनाएंगे, तो हमारे पास फिर दो एरे होंगे और उन दो एरे में हम फिर सेम ऑपरेशन को परफॉर्म कराएंगे जो हमने यहाँ पे बोला कि दो पार्ट में डिवाइड होगा, फिर डिवाइड एंड कंक्योर मेथड से आइटम को रिकर्सिवली सॉर्ट करेंगे। तो यहाँ पे एक और कंडीशन है, all elements to the left pivot are smaller than. जो भी हमारा पाइवट एलिमेंट होगा, सपोज मिडिल में पाइवट एलिमेंट है तो लेफ्ट साइड का जो एलिमेंट होगा वो पाइवट एलिमेंट से स्मॉलर होगा और all elements of right of pivot element are greater और इक्वल टू पाइवट। जो भी पाइवट एलिमेंट के राइट साइड में एलिमेंट होगा जिसे हम पाइवट कंसीडर करेंगे वो राइट साइड वाला पाइवट एलिमेंट से बड़ा होगा या फिर उसके बराबर होगा। तो अभी जो मैंने डेफिनेशन में आपको बताया, हो सकता है आपको समझ में ना आया हो, तो चलिए इसका प्रोसीजर बताते हैं, तो इससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो अब हम प्रोसीजर जानेंगे क्विक सॉर्ट का। तो सबसे पहले हम एलिमेंट्स ले लेते हैं। तो आप कोई भी रैंडम एलिमेंट ले लेते हैं, हम लेते हैं fifty, three, one, sixty, sixty five, forty five, ninety, thirteen, sixty seven. ये हमारे पास रैंडम एलिमेंट है। अब इस एलिमेंट में जो आपको फर्स्ट एलिमेंट दिखेगा जो 50 है वो हमारा पाइवट एलिमेंट होगा। यहाँ पे कंडीशन होता है कि फर्स्ट एलिमेंट को हम एज अ पाइवट कंसीडर करेंगे और इसी पाइवट एलिमेंट से हम अपने सॉर्टिंग ऑपरेशन को परफॉर्म कराएंगे। तो यहाँ पे सॉर्टिंग हम दो तरीके से करेंगे।
फर्स्ट सॉर्टिंग होगा right to left, right to left sorting होगा तो पाइवट एलिमेंट से जस्ट लेस देन एलिमेंट को हमें लेना है। और सेकंड सॉर्टिंग होगा लेफ्ट टू राइट, तो लेफ्ट टू राइट में हम क्या करेंगे, पाइवट एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट। तो सबसे पहले सॉर्टिंग स्टार्ट करेंगे राइट टू लेफ्ट, यानी राइट तरफ से लेफ्ट, लेफ्ट साइड में सॉर्टिंग करेंगे। तो सबसे पाइवट से जस्ट छोटा एलिमेंट क्या है, पाइवट एलिमेंट से जस्ट छोटा एलिमेंट यहाँ पे थर्टीन है, तो ये क्या करेगा, स्वैप हो जाएगा, फिफ्टी के जगह थर्टीन जाएगा, थर्टीन के जगह फिफ्टी आएगा। तो ये दोनों अपने प्लेस को चेंज करेंगे और बाकी के elements same as it is रहेंगे जैसा हमने लिखा था। तो अब हम क्या करेंगे, अब सेकंड कंडीशन हमारे पास है लेफ्ट टू राइट। जब लेफ्ट टू राइट हम एलिमेंट को सॉर्ट ऑपरेशन परफॉर्म कराएंगे, सर्च करेंगे, तो यहाँ पे पाइवट एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट क्या है, तो पाइवट से जस्ट ग्रेटर यहाँ पे सिक्सटी है। यहाँ पे जस्ट ग्रेटर देखना है, मतलब पाइवट एलिमेंट है तो उससे थोड़ा सा बड़ा क्या है, सिक्सटी है। तो फिर ये प्लेस को चेंज करेंगे तो फिफ्टी यहाँ पे आएगा पाइवट एलिमेंट और सिक्सटी वहाँ पे चल जाएगा, यानी स्वैप हो गया दोनों। अब बाकी के एलिमेंट्स रिमेनिंग वैसे ही रहेंगे जैसा हमने लिखा था। तो इधर भी वन थ्री थर्टीन। अब हमारा टाइम आ गया राइट टू लेफ्ट। तो पाइवट एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट क्या है, राइट टू लेफ्ट में पाइवट से जस्ट लेस एलिमेंट क्या है, तो यहाँ पे पाइवट से जस्ट लेस एलिमेंट है फोर्टी फाइव, क्योंकि हम राइट टू लेफ्ट कर रहे सॉर्टिंग। तो ये दोनों भी अपने प्लेस को चेंज करेंगे, तो यहाँ पे फिफ्टी की जगह फोर्टी फाइव और फोर्टी फाइव की जगह फिफ्टी, बाकी के एलिमेंट्स रिमेनिंग वैसे ही हम लिख देंगे सिक्सटी थर्टी सिक्सटी सेवन। अब हमारा कंडीशन है left to right. Left to right में पाइवट एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट, तो पाइवट एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट यहाँ पे सिक्सटी फाइव है, ये दोनों भी अपने प्लेस को चेंज करेंगे, तो हमने चेंज कर दिया और बाकी के एलिमेंट्स एज it is रहेंगे, तो हम लिख देंगे फोर्टी फाइव वन थ्री थर्टीन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाइवट एलिमेंट जो था वो मिडिल में आ चुका है, दोनों साइड में फोर फोर एलिमेंट्स हो गए हैं। तो ये कंडीशन जब आया था तो हमने आपको एक बात बताया था कि अब हम जो हमारे पास एरे का एलिमेंट है उसे हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो दो पार्ट में डिवाइड करने के लिए हम लिखेंगे थर्टीन वन फोर्टी फाइव, ये हमारा लेफ्ट साइड का एलिमेंट है पाइवट से, और राइट साइड का सिक्सटी फाइव नाइन्टी सिक्सटी, सिक्सटी सेवन। तो ये अब हमारे पास दो सब एरे हैं। अभी तक हम जब हमने सॉर्टिंग स्टार्ट किया था तो हमारे पास एक सिंगल एरे था जिसमें हमारे पास नाइन एलिमेंट्स थे, लेकिन अब हमारे पास दो एरे हैं जिन जिसमें फोर फोर एलिमेंट्स है, एक पाइवट से लेफ्ट में है, एक पाइवट से राइट में है। तो अब इन दो सब एरेज में भी हम सेम ऑपरेशन को परफॉर्म कराएंगे। तो फर्स्ट एलिमेंट को ऐसा पाइवट कंसिडर करेंगे, तो लेफ्ट वाले का फर्स्ट एलिमेंट जो पाइवट कंसिडर किए वो मिडिल वाले पाइवट एलिमेंट से छोटा है, जो कि आपको डेफिनेशन में बताए थे कि 50 से छोटा होगा लेफ्ट वाला सब एरे का पाइवट एलिमेंट, और राइट वाले सब एरे का पाइवट एलिमेंट मिडिल वाले एलिमेंट से बड़ा होगा, ग्रेटर और इक्वल हमने डेफिनेशन में बोला था। तो अब इसे भी हम सेम ऑपरेशन से सॉर्ट करेंगे। सबसे पहले राइट टू लेफ्ट करते हैं, तो 13 से जस्ट छोटा क्या है, 1। तो ये दोनों अपने प्लेस को चेंज करेंगे, तो यहाँ 13 आएगा, यहाँ पे 1 जाएगा, 3 और 45 एज it is रहेंगे। तो अब फिर हम क्या करेंगे, लेफ्ट टू राइट करेंगे, तो 13 से जस्ट बड़ा क्या है, तो यहाँ पे तो कोई बड़ा नहीं है, 45 तो 13 के राइट साइड में है, वो हम कंसिडर नहीं करेंगे। अब हम क्या करेंगे, दो एलिमेंट्स को लेके चलेंगे, यानी लेफ्ट टू राइट जब सर्च करना है तो पाइवट एलिमेंट से लेफ्ट में ही एलिमेंट मिलेगा, तभी हम उसे स्वैप करेंगे, नहीं तो नहीं कर सकते। तो अब हमारे पास दो एलिमेंट है, तो 1 को पाइवट कंसिडर करेंगे, तो राइट टू लेफ्ट सॉर्ट करेंगे तो 3 ही बड़ा है तो 3 अकेले नीचे आएगा, तो यहाँ पे 3 आ गया। तो ये लेफ्ट वाला सब पार्ट हो गया हमारा। अब राइट वाले को हम देखते हैं, तो पाइवट एलिमेंट 65 है, तो इससे जस्ट छोटा क्या है, 60। तो ये दोनों प्लेस को चेंज करेंगे, 65 यहाँ जाएगा, 60 65 की जगह पे आएगा, बाकी के एलिमेंट्स एज it is रहेंगे। तो अब हमारे पास क्या है, अब हमारा जो पाइवट एलिमेंट है उससे जस्ट बड़ा क्या है, तो उससे जस्ट बड़ा 90 है। तो ये दोनों भी अपने प्लेस को क्या करेंगे, चेंज करेंगे। तो यहाँ पे 90 एलिमेंट जो हमारा था वो आ गया। तो अब इसके लिए हमारा कंडीशन फिर से हो गया। अब हम सॉर्ट करेंगे एलिमेंट। तो अभी हमारा पाइवट एलिमेंट 65 है, तो उससे राइट साइड में जो दो बड़े एलिमेंट्स है 90 और 67, ये दोनों एलिमेंट्स अब हमारे पास रिमेनिंग बचे हैं सॉर्टिंग के लिए। तो इसे हम लिख देते हैं 90 और 65, 67। तो यहाँ पे हमारा पाइवट एलिमेंट होगा 90। तो राइट साइड में हम सर्च करेंगे जस्ट छोटा एलिमेंट, तो 65 ही है जस्ट छोटा, तो यहाँ पे 65 90 के जगह पे जाएगा, 90 67 के जगह पे जाएगा, 67 है यहाँ पे। तो ये हमारा सोर्टेड ऑर्डर में एलिमेंट आ चुका है। अब इसे अगर हम एज अ रिजल्ट लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, सबसे पहले 1, उसके बाद 3, उसके बाद 13, फिर 45, फिर हमारा मिडिल ऑफ पाइवट एलिमेंट 50, उसके बाद हमारा हो गया 60।
फिर 65, उसके बाद 67, उसके बाद 90। तो यहाँ पे आप कंडीशन में देख सकते हैं सॉर्टेड ऑर्डर में आने के बाद ये कंडीशन इस कंडीशन पे काम कर रहा है। सबसे पहले हमारे पास एरे था, स्टार्टिंग में फर्स्ट एलिमेंट को हमने पाइवट कंसिडर किया, राइट टू लेफ्ट पाइवट से जस्ट स्मॉलर एलिमेंट को हमने लिया, लेफ्ट टू राइट पाइवट से जस्ट ग्रेटर एलिमेंट को लिया। ये प्रोसेस हमने किया जब pivot element at the middle आ गया तो हमने एरे को दो सब पार्ट में डिवाइड कर दिया, left sub part right sub part. उसके बाद उन दोनों सब पार्ट में हमने सेम ऑपरेशन को परफॉर्म कराया। तो लेफ्ट सब पार्ट में जितने भी एलिमेंट हैं वो पाइवट एलिमेंट से स्मॉलर हैं और राइट सब पार्ट में जितने भी एलिमेंट है पाइवट एलिमेंट से ग्रेटर। ये हमने डेफिनेशन में आपको ऑलरेडी लिखा दिया है। उसके बाद इन दो सब एरेज में हमने सेम ऑपरेशन को परफॉर्म कराया जो हमने सिंगल में किया था, तो हमारा एलिमेंट सॉर्टेड ऑर्डर में प्रिंट में मिल गया। आप देख सकते हैं one three thirteen forty five fifty sixty sixty five sixty seven nineties. अब इसका एल्गोरिदम देखते हैं कि एल्गोरिदम क्या होता है क्विक सॉर्ट का। एल्गोरिदम जानते हैं क्विक सॉर्ट का, तो स्टेप बाय स्टेप एल्गोरिदम लिखा जाता है। तो स्टेप वन में हमने लिखा बिगिन, स्टेप टू में क्या लिखा है हमने, select the start element of array as a pivot element. हम क्या करेंगे, एरे का जो एलिमेंट होगा फर्स्ट एलिमेंट यानी जो स्टार्टिंग एलिमेंट होगा उसे हम as a pivot element consider करेंगे। चलिए अब प्रोसीजर में दिखाते हैं आपको। यहाँ पे प्रोसीजर में हमने क्या किया, स्टार्टिंग एलिमेंट हमारा 50 था तो हमने इसे as a pivot element consider किया। स्टेप थ्री में हमने लिखा है scan and find smallest element from right side of array. इसका मतलब होता है एरे के राइट साइड से यानी राइट टू लेफ्ट में हम स्कैन करेंगे और फाइंड करेंगे स्मॉलेस्ट एलिमेंट को जो कि पाइवट एलिमेंट से होगा। तो चलिए प्रोसीजर में दिखाते हैं आपको। तो ये हमारा एलिमेंट था, तो हमने स्कैन और फाइंड करना चालू किया राइट साइड से लेफ्ट के साइड में। तो पाइवट एलिमेंट से स्मॉलेस्ट एलिमेंट यहाँ पे 13 है, तो हमने उसके बाद क्या किया, इंटरचेंज कर दिया। तो स्टेप फोर में हमने लिखा है इंटरचेंज बोथ एलिमेंट्स, यानी जो एलिमेंट्स हमारा स्मॉलेस्ट फाइंड हुआ था उस एलिमेंट के जगह हम पाइवट के लिखेंगे और पाइवट एलिमेंट के जगह फाइंडिंग एलिमेंट को लिखेंगे जो हमने फाइंड किया। स्टेप फाइव में हमने लिखा है scan and find all the biggest element from left side of array. Array के लेफ्ट साइड से हम स्कैन करना चालू करेंगे और बिगेस्ट एलिमेंट को फाइंड करेंगे जो कि पाइवट एलिमेंट से जस्ट बड़ा एलिमेंट होगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, सेम प्रोसेस करेंगे, इंटरचेंज बोथ एलिमेंट्स। तो चलिए प्रोसीजर में दिखाते हैं। तो यहाँ हमने लेफ्ट साइड से स्कैन करना चालू किया तो हमने फाइंड किया 60 को जो कि पाइवट एलिमेंट से जस्ट ग्रेटर है। तो ये दोनों अपने प्लेस को इंटरचेंज करेंगे तो 50 यहाँ आया, 60 यहाँ गया।
Repeat the above process until all the elements of left side are smaller and right side elements are greater than pivot element. यानी इस प्रोसेस को हम तब तक रिपीट करते जाएँगे जब तक हमारा जो पाइवट एलिमेंट है उसके लेफ्ट साइड के सारे एलिमेंट्स स्मॉलर होना चाहिए पाइवट से और राइट साइड के सारे एलिमेंट ग्रेटर होने चाहिए पाइवट एलिमेंट से। चलिए दिखाते हैं प्रोसीजर में। तो हमने जब स्कैन किया, सॉर्ट किया, तो यहाँ पे हमारा पाइवट एलिमेंट आ गया। तो हमने एरे को दो पार्ट में जब डिवाइड किया तो पाइवट एलिमेंट से स्मॉलर एलिमेंट्स हैं राइट लेफ्ट साइड में और पाइवट एलिमेंट से ग्रेटर एलिमेंट है राइट साइड में। स्टेप सेवन में हमने लिखा है now we have two sub list are available, apply same process on each sub list until all the elements of array are not sorted. अब हमारे पास क्या है, दो सब एरे है, दो एरे है हमारे पास। तो उन दो एरे में हम सेम प्रोसेस को अप्लाई करेंगे जो हमने फर्स्ट सिंगल एरे में स्टार्टिंग में किया था। तो हमारे एलिमेंट्स को हम तब तक इस प्रोसेस को करेंगे जब तक सॉर्टेड ऑर्डर में नहीं अरेंज हो जाते। प्रोसेस में देखते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास दो सब लिस्ट है, एक लेफ्ट साइड है पाइवट से, एक राइट साइड है पाइवट से। तो इन सब लिस्ट में हम सेम प्रोसेस को परफॉर्म कराएँगे जो हमने इन सिंगल सब लिस्ट में किया था। तो ये तब तक करेंगे हम जब तक एलिमेंट सॉर्टेड ऑर्डर में प्रिंट नहीं हो जाते हैं। स्टेप एट में हमने लिखा है एग्जिट, यानी ये था हमारा क्विक सॉर्ट का एल्गोरिदम। आई होप कि आपको एल्गोरिदम समझ में आया होगा। आप इस एल्गोरिदम का यूज़ करके कैसे ये काम करता है आपको पता चल गया तो आप प्रोग्राम इंप्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हम प्रोग्राम भी बनाएं तो हमें कमेंट करके बताइए, तो मैं इसके ऊपर प्रोग्राम बना दूंगा। Thank you friends.